तो दोस्तों, जैसा कि एक बार हम लोगों ने डिस्कशन किया था कि बांग्लादेश के अंदर अमेरिका के प्रयासों के बाद रिजिम चेंज करवा दिया जाता है और हर तरफ अशांति फैल जाती है, लोकतंत्र की धज्जियाँ उड़ जाती है और ये सब करवाने के बाद अमेरिका अब अपनी रोटियाँ सेकने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अगर इस आग को भड़कने से रोकना है, इसको इलाज करना है, तो इसे RIC नाम का एक इंजेक्शन देना होगा। इस बीमारी का, यानी जो बीमारी अमेरिका से चलकर आई है, उसका एकमात्र इलाज इस समय RIC ही है। भारत, चाइना और रशिया अगर आपस में मिल जाते हैं, आपस में सामंजस्य बिठा लेते हैं, अल्प समय के लिए ही क्यों ना वो हो, उसके बाद आप देखिएगा कि अमेरिका के कदम, सुरताल, ये सारी कुछ चीजें बदल जाएगी। अमेरिका को नाचने का शौक ना भी हो तो वो शौक आ जाएगा अगर ये तीनों देश नचाने का शौक पाल ले तो। क्योंकि अभी तक देखा गया है कि अमेरिका शुरुआत से लेकर, यानी कोल्ड वॉर से लेकर आज तक जितने बार भी सक्सेस हुआ है, जितने भी मामलों को लेकर हुआ है, आप नोटिस करेंगे कि अमेरिका हमेशा से यूनाइट था अपने सहयोगियों के साथ, अपने अपने इंटरनल मैटर्स के साथ, जबकि हारे हुए जितने भी प्यादे थे, सोवियत यूनियन ही क्यों ना हो, वो सारे के सारे एकजुट यूनाइट नहीं थे। तो इसी तरह का एक प्रयास अब रशिया के द्वारा किया जा रहा है और ये प्रयास अगर सफल होता है तो डेफिनेटली अमेरिका की एक बहुत बड़ी हार होने जा रही है और ये एक ऐसा फील्ड होगा जिसको लेकर ये कहा जा सकता है कि अगर ये सक्सेस हो जाता है तो भविष्य का वर्ल्ड ऑर्डर पूरी तरह से चेंज हो सकता है। तो चलिए आगे डिस्कशन करते हैं क्या है ये मुद्दा। आप बस इसी तरह की खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों देखिए, रशिया के पास सभी तरह की टेक्नोलॉजीज मौजूद है और अगर किसी तरह की टेक्नोलॉजी नहीं भी है तो उसे डेवलप करने के लिए उसके पास उतनी पोटेंशियल है, इकोसिस्टम है, बस वो एक चीज से मार खा जाता है और वो है पैसा। अमेरिकन सैंक्शंस की वजह से उसके पास पैसे की कमी देखने के लिए मिली है। इस बात का फायदा समय समय पर चाइना उठाते आया है। चाइना द्वारा वित्त पोषित करके कई ऐसी परियोजनाएं चलाई जा रही है जिसका काफी ज्यादा एडवांटेज टेक्नोलॉजिकली चाइना ने लिया भी है और इस काम में भारत बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि काफी ज्यादा पिछड़ गया है। लेकिन आज की परिस्थितियां बदल चुकी है। भारत की इकोनॉमी भी लगातार तेजी से बढ़ रही है और रशिया को वही सारी चीजें दिखाई दे रही है भारत के अंदर जो कि किसी जमाने में केवल चाइना के पास हुआ करती थी। और इसी वजह से अब अपने फ्यूचर प्रोजेक्ट के लिए रशिया के द्वारा चाइना के साथ साथ भारत का भी चयन किया जा रहा है। यहाँ पर रशिया को भी अच्छा है कि वो चाइना के साथ बैलेंस बनाने के लिए भारत का सहारा ले ले। इसी सीरीज में दोस्तों बताया जा रहा है कि चंद्रमा को और ज्यादा एक्सप्लोर करने के लिए रशिया की मंशा यह है कि क्यों न चंद्रमा की सतह पर एक न्यूक्लियर पावर प्लांट को स्थापित किया जाए, क्योंकि बिना एनर्जी के चंद्रमा को और एक्सप्लोर कर देना, वहां से जरूरत की चीजों को ढूंढ पाना, ढूंढ कर वापस पृथ्वी पर लेकर आना, ये सारी कुछ चीजें संभव नहीं है। और अगर आपको चंद्रमा पर एनर्जी के लिए कोई सोर्स जनरेट करना है तो वो न्यूक्लियर पावर प्लांट के अलावा कोई और हो ही नहीं सकता। तो अब दरअसल इसी संबंध में यूरेशियन टाइम्स की एक रिपोर्ट निकल कर आई है, जिनके हवाले से बताया गया है कि रशिया की जो गवर्नमेंट न्यूक्लियर एनर्जी कॉर्पोरेशन है, जिसका नाम रोसोटॉम है, इनकी तरफ से ये कहा गया है कि हमारे दोनों ही पार्टनर्स यानी चाइना और भारत इस लूनर बेस को तैयार करने के लिए दिलचस्पी दिखा रहे हैं। यानी रशिया ये चाहता है कि एक न्यूक्लियर पावर प्लांट चंद्रमा की सतह पर लगाया जाए और इसके लिए चाइना और भारत उसका सहयोग करे, सहयोगी बने। और इनकी तरफ से ये कहा जा रहा है कि भारत और चाइना दोनों ही इस मामले में दिलचस्पी दिखा भी रहे हैं। अब ये भारत के भी काम की चीज है। कारण ये है कि भारत 2024 तक हर हाल में अपना एक मानव मिशन चंद्रमा की सतह पर भेजना चाहता है। तो अगर इसी टाइमलाइन के आसपास ये सारी सहूलत भारत को मिल जाती है कि न्यूक्लियर पावर प्लांट चंद्रमा पर स्थापित किया जाए और उसमें भारत का सहयोग लेकर बराबरी का पार्टनर बनाया जाए, तो इसमें किसी तरह की कोई दिक्कत वाली बात हो ही नहीं सकती। वरना ये सारी प्रोसेस और ये सारी टेक्नोलॉजी हमें खुद के बूते तैयार करके फिर वहां पर इस तरह का बेस तैयार करना होगा, जिसमें काफी लंबा समय भी लग सकता है और ज्यादा पैसा भी लग सकता है। और वैसे भी इस काम के लिए भारत परफेक्ट आजकल इसलिए है क्योंकि भारत टेक्नोलॉजिकली भी बहुत आगे जा चुका है और इकोनॉमिकली भी काफी आगे जा चुका है। तो टेक्नोलॉजिकल सहयोग, साथ ही साथ ही इन प्रोग्राम में वित्त पोषण, ये सारी कुछ चीजें करने में सक्षम है। पहले की तरह कोई बोझ नहीं रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं कि वर्ष 2021 में ही इस तरह के संयुक्त चंद्र मिशन को लेकर रशिया और चाइना के बीच में प्लानिंग हो गई थी। इसे नाम भी दिया गया था ILRS यानी इंटरनेशनल लूनर रिसर्च सेंटर, जहां पर मानव बेस तैयार करने की इनकी टाइमलाइन जो है वो वर्ष 2035 से लेकर 45 के बीच की बताई जा रही है। तो आप थोड़ा सा सोच कर देखिए कि ये मिशन अगर सक्सेस हो जाता है और तीनों देश साथ में आ जाते हैं तो इसका कितना ज्यादा इम्पैक्ट पड़ेगा। और वैसे भी भारत यह हमेशा हमेशा के लिए चाइना और रशिया के पाले में नहीं जा रहा है। यहाँ पर भी गुट निरपेक्षता भारत ने अपनाई हुई है। इस प्रोजेक्ट के लिए अगर हम लोग रशिया चाइना को हाँ करते हैं तो कई तरह के स्पेस मिशंस के लिए हम लोग अमेरिका के साथ भी गठबंधन बना चुके हैं। इवन हमारे गगनयान प्रोग्राम में भी उसका सहयोग हम लोग ले रहे हैं, क्योंकि गगनयान मिशन से संबंधित ही हमारे एक एस्ट्रोनॉट जिनका नाम शुभांशु शुक्ला है, उन्हें अमेरिका के स्पेस स्टेशन में भेजने की तैयारी चल रही है। तो अमेरिका को एक तरह से ये पता चलना चाहिए कि भारत की भारत के पास अमेरिका का कोई दूसरा ताकतवर ऑप्शन मौजूद है। अब ये प्रोजेक्ट किस तरह का होगा तो देखिए इसको लेकर कोई बहुत ही ज्यादा जानकारियां तो निकलकर सामने नहीं आई है, लेकिन बताया ये जा रहा है कि इस तरह के न्यूक्लियर पावर प्लांट को पूरी तरह से तैयार पृथ्वी पर ही कर लिया जाएगा। इसके बाद जिस तरह से बाकी के मून मिशंस किए जाते हैं वैसे ही मिशंस के जरिए इन्हें लूनर सरफेस पर भेज दिया जाएगा, उतार दिया जाएगा। उसके बाद सारी कुछ प्रोसेस ऑटोमेटिक होगी और ये न्यूक्लियर पावर प्लांट अपने आप को वहां पहुंचकर असेंबल कर लेगा, जिसके बाद इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होनी वहां पर शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ भारत को एक एडवांटेज ये भी मिलेगा कि चूंकि एक स्पेस को लेकर रेस शुरू हो चुकी है और भारत की बात की जाए तो भारत के पास इतनी सारी टेक्नोलॉजी होने के बावजूद ना हमारे पास अभी स्पेस फोर्स है और ना ही किसी तरह की इस तरह की कोई प्लानिंग है कि चंद्रमा की सतह पर न्यूक्लियर पावर प्लांट को स्वतंत्र रूप से स्थापित किया जाए, जबकि बाकी के सारे देश इन क्षेत्रों में काफी तेजी से आगे बढ़ रहे हैं। तो अगर उनका थोड़ा बहुत सहयोग भारत को मिल जाता है तो ये भारत का भी प्रभुत्व चंद्रमा की सतह पर सुनिश्चित करने के लिए एक बहुत बड़ा प्रयास हो सकता है। इस पूरे मुद्दे पर अब आपका क्या मानना है, नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा।